हेलो अब्रीवन मेरा नाम है आशिष और आप सब कैसे हैं और यह आप जो सामने गाड़ी देख रहे हैं हुंड़े सेंट्रो इसको आया लगबग छे से साथ मेने हुए हैं और यह हमारी फैमिली के पहली कार है और इसको मेरे बड़े भाईया ने ली थी और एक मिडिल क्लास कॉमन आदमी के लिए छे से साथ लाग रुपए की गाड़ी खरीबना एक बहुत बड़ी बात होती है और नई गाड़ी वह यह सोच के लेता है कि हमें किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी और क्योंकि आदमी लेने को पुरानी गाड़ी भी ले सकता है नई गाड़ी इसल पर इसको श्टार्ट करो तो 5-6 बार से लिए और बीच रास्ते में कहीं बंद हो गई तब तो चौरह है पर अगर बंद हो गई तो श्टार्ट ही नहीं होती है पता लगा पीछे जो है अच्छा आप लग गया और कई बार तो हमें धक्का लगा कि लिए किनारे करना कि दरह उसको आप ऐसी सर्विस प्रॉइड करेंगे तो उसके क्या होगा इस प्रॉब्लम को साउट आउट करने के लिए हम लोग कई बार जो हम जिस जीलर से हमने गाड़ी खरीदी उसके पास भी गया और कई दो-तीन बार मैं खुद गया हूं सर्विस सेंटर इस प्रॉब् में फिर प्रॉब्लम सुरू होना इस्टार्ट हो गई तो यह गाड़ी लेकर जब से लिए हम लोग बहुत ही परिशान है और हुंड़े जैसा ब्रांड है हुंड़े इतना अच्छा ब्रांड है उसके बावजुद हमें ऐसी प्रॉब्लम झेलनी पड़ी है अब गाड़ी में कई सारे पार्ट्स चेंज खराब हो गया है जिसके वज़े से इसको चेंज करना पड़ा और सबसे में प्रॉब्लम उन्होंने बताया कि जो स्टार्टिंग में प्रॉब्लम आ रही थी वह इसलिए आ रहे थी क्योंकि स्यंजी टैंक में ही कोई इश्यू था उसमें है आपकी गाड़ी में स्टार्टिंग में प्रॉब्लम आ रही है अब मेरी समझ में यह नहीं आ रहा है कि गाड़ी को लिए एक महीने बाद से प्रॉब्लम होने लगी तो इसका मतलब गाड़ी की मैनुफेक्ट्रिंग में ही प्रॉब्लम होगी सर्विस कराने के बाद जब तक आप जो है आप अपनी गाडी को पैट्रोल पर चलाईए आप मेडल क्लास आदमी को डीप नहीं करना चाहता नहीं किसी ब्रांड पर उंगली उठाना चाहता हूं बस जो मेरे साथ अपनी गाड़ी पर ध्यान दिये रहेगा तो बाकी काम क्या करेगा इसलिए मैं यह वीडियो बनाया और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए थैंक्यू सो मच